प्रेस वार्ता जो है आज कर रहे हैं आप लोग, उसका कारण क्या है?
आप सब लोग जानते हैं कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने जो बिहार के विश्वविद्यालयों में लंबे समय से शैक्षणिक अराजकता एवं भ्रष्टाचार फैला हुआ है, उसके विरुद्ध माननीय उच्च न्यायालय पटना में एक PIL दायर किया था और डायरेक्टर हायर एजुकेशन एवं बिहार सरकार से इसमें जांच करने की मांग की थी। तो इसके परिणाम स्वरूप अभी जो जांच हुआ है और जांच के बाद जो साक्ष्य सामने आए हैं, जिस तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त होने का पता चला है कि विभिन्न कुलपति बिहार के, चाहे वो मगध विश्वविद्यालय के कुलपति हों, चाहे वो ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के कुलपति हों, चाहे अन्य विश्वविद्यालयों के जो कुलपति हैं, जिस तरह भ्रष्टाचार का उनके विरुद्ध साक्ष्य मिला है और साक्ष्य मिलने के बावजूद भी सरकार की ओर से और माननीय कुलाधिपति कार्यालय की ओर से उन पर कोई कार्रवाई नहीं करना, इस बात का सीधा संकेत है कि इन लोगों को कहीं ना कहीं सिस्टम में संरक्षण प्राप्त हो रहा है। विद्यार्थी परिषद का ये स्पष्ट मांग है कि इन कुलपतियों को अविलंब निलंबित किया जाए, जिससे बिहार के विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाले लाखों छात्रों के भविष्य को हम सुरक्षित कर पाएँ।
विधानसभा सत्र के दौरान तो मामला उठा था,
विधानसभा सत्र के दौरान मामला उठा था, लोगों ने मामला उठाया, लेकिन कार्रवाई के नाम पर सिफर रहा, कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसके चलते विद्यार्थी परिषद आज सड़क पे है। विद्यार्थी परिषद के पूरे बिहार के हजारों कार्यकर्ता सड़क पे हैं और हम जब तक कार्रवाई नहीं होती है छात्र हित में हम अपना आंदोलन चलाते रहेंगे।
आने वाले समय में कोई बड़ा आंदोलन करने का
बिल्कुल, हमारा आने वाले समय में सभी विश्वविद्यालयों पर प्रदर्शन है, सभी जिला मुख्यालयों पर, नगर मुख्यालयों पर, प्रखंड मुख्यालयों पर प्रदर्शन का हमारा कार्यक्रम है, जिसमें भारी और लाखों छात्र भाग लेने वाले हैं।
आपका नाम?
आलोक तिवारी, सीनेट सदस्य, पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय।
और सीनेट सदस्य पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय से हूँ।
हाँ, क्या कहना चाहते हैं आप?
जैसा कि अभी पूरा प्रकरण चल रहा है भ्रष्टाचार का, मगध विश्वविद्यालय को लेकर घेराव हुआ है और जैसा कि हमारे मित्र ने बताया कि कुलपति का निलंबन की बात हो रही है, लेकिन वो छुट्टी पर चले जा रहे हैं। तो हम माननीय कुलाधिपति महोदय से मांग करते हैं कि इसकी जांच करें और अतिशीघ्र है ना उनको इस्तीफा दिया जाए, क्योंकि बिहार जो रहा है शिक्षा के लिए अग्रणी रहा है और बिहार में कहीं कहीं विश्वविद्यालय के अंदर ये जो दाग लग रहा है, कहीं ना कहीं बिहार के ऊपर एक कलंक लग रहा है कि बिहार के अंदर इतना शिक्षा व्यवस्था है जो चरमरा गई है। और सारे विश्वविद्यालयों में मांग करता हूँ विश्वविद्यालय के साथ साथ महाविद्यालयों में भी इसकी जांच होनी चाहिए।
तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें digital news20.